सब्सक्राइब दर्युदर सब्सक्राइब बताओ ये question था simply subtraction और addition का यानि जिसमें आपको जोड और घटाओ करने थे लेकिन हम आपको बार-बार बताए है कि जोडना या घटाना उनी के साथ में होता है जो same quantities होती है बास समझ में आ रही है जैसे यहां पर x square yz है तो x square yz x square yz के साथ ही घटेगा या उसमें जुड़ेगा बास समझ में आती है बोलो अगर यह बास समझ में आती है तो इसका मतलब यह है कि 3 x square yz 6 x square yz के साथ में जुड़ेगा तो 6 और 3 कितना हो गया नो यानि कि 9 x square yz बोलो कोई दिकत और यहां पर 5 x y है तो 5 x y किसके साथ में xy के साथ में तो देखो यहां पर minus 8 तो यह इसके साथ में घट जाएगा तो minus 8 है और plus 5 कितना आ जाएगा minus 3 x y कितने लोगों का आया है इतना अंसर कितने लोगों का आया है very nice बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां इसका मतलब पहला question लगभग सारे जनों का सही था क्या मैं यह मान सकता हूँ पक्का किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत इसमें मेरे ख्याल से तो नहीं होनी चाहिए क्योंकि तुम्हें यह देखना है कि यहाँ पे कौन सा टर्म आ रहा है तो जो टर्म यहाँ जैसे हम तुमसे कहें कि दो बंदर हैं और दो गधे हैं फिर चार बंदर हैं और चार गधे हैं तो बंदर को बंदर के साथ में एड करियेगा न भाई और गधों को गधों के साथ में तो वही चीज यहाँ पर भी है कि यहाँ पे क्या है सेम सेम टर्म वाली चीजें सेम सेम टर्म वालों के साथ में सब्ट्रेक्ट या एड हो जाएगी, क्या आपको कोई दिक्कत होए, है, नए, चलो यहाँ पे आओ, यह थोड़ा सा देखने में बड़ा था लेकिन था बड़ा सिंपल, फिर से आपको वही काम करना है, कौन सा काम, कि यहाँ पे यक्स वाई जड है, क्या है, एक्स वाई कहा है, यहाँ पे है, और यहाँ जड कहा है, यहाँ पे, सबसे पहले ऐसे ही पैंसल से कर लिया, करो, उसके बाद देखो यहाँ पे 8, यहाँ पे 2, यहाँ पे 1, तो 8, 2, 10, 10, 1, यानि कि यहाँ पे 11, X, Y, Z, बोलो कोई दिक्कत, नहीं, बहुत अच्छे, यहाँ पे माइन बिलकुल काम करेंगे, तो यहाँ पे माइनस का सीख से, यहाँ पे प्लस का 2, हो गया जाएगा, बहुत अच्छे, माइनस 4, X स्क्वायर, Y, बोलो कोई दिक्कत, नहीं, बोलो कोई दिक्कत, नहीं, अब यह बंदा, X, Y, Z है, हाँ हो तो गया, सारा काम हो गया ना, बस यह आंसर किसका आ रहा था, चलो फटा फट बोलो, अरे, वा, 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 ओके, वेरी नाइस, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, अब की बार फिर से वही चीज करना है, कि तुम सेम टर्म वाले बंदों को पहले अंडरलाइन कर लो, जैसे यहाँ पे X, Y है, और कहा आतीन, 14, 14, 14, Y, कोई दिक्कात, नहीं है, अब देखो, Y, Z कहा है, Y, Z, Y, Z, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, तो 2 और माइनस 8, कितना हो जाए का लड़की बोल, ओ, प्लस 2, माइनस 8, कितना, माइनस 6, कितना, माइनस 6, क्या, Y, Z, अब देखो, यहाँ पे Z, X है, और य यहाँ पे X, Z है, तो दोनों बाते एक ही है, चाहे Z, X लिखा हो, चाहे X, Z, बोलो हाँ या ना, तो 6 प्लस 6 इस इक्वल 2, 12, X, Z, हो गया सारा, सारा काम खतम, यानि कि अगर आप इतना, किन-किन जनों का हाया था, वेरी नाइस, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, कर दरी इस तरह का काम कर रहे हो, तो यह मान के चलो कि तुम बहुत ही बहतरीन काम कर रहे हो, क्योंकि इस लेबल पे वो बंदे काम करते हैं, जो minimum 7 या 8 कलास में पढ़ रहे होते हैं, तो आप भी ऐसका काम कर रहे हैं, तो आप यह मान लीजिए कि आप advance है, इसलिए इस class का नाम हमने रखा Advanced Mathematics ओके चलो अब यहां पर आपको एक दो दो डिवीजन दिया गया है दो भाग दिया गया है और दो multiplication दिया गया बोलिए भाई हो जाएगा कर चुके हैं आओ देखते हैं पहले नीचे से सॉल्व करते हैं जिसे की ऊपर वाले के लिए इस पेस हम लोग बचा ले जाएं चलो पहले इस पे फोकस करो इस पे कमान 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 इस पे सारे लोग कंसंट्रेट हो गए इधर इस्टाट करें कल वाली क्लास में मैंने आपको बताया था कि आपके सामने अगर धेर सारा खाना रखाओ तो हमको सब से मतलब नहीं है हमको केवल और और सबजी से मतलब यानि कि पहला टर्म और पहला टर्म बोलो हाया ना बोलो भाई तो यहां पर देखो यहां पर 2x है और यहां पर 4x square है कुछ-कुछ दिमाग चलने लगा कि 2x में ऐसा क्या multiply कर दें कि 4x square हो जाए वेरी नाइस क्या 2x तो 2x को multiply करिए 2x से 2 2 जा 4 और x x x square बोलो हाया ना और यहां पर प्लस है यहां पर नीचे प्लस 4x square अब देखो भाई यह भी है तो साथ में इनको भी थोड़ा सा इनको भी सम्मान देना पड़ेगा तो 2 3 6 यानि 2 3 6 और प्लस माइनस माइनस यानि माइनस का 6 x y यहां तक किसी बच्चे को कोई problem very nice फिर इसके बाद क्या होता है क्या होता है पहले इसको क्या करते हैं उपर वाले में से नीचे वाले को घटाते हैं घटाने के लिए मैंने आपको बोला था कि यह जो निसान है इसके यह जो इसके sign है sign change हो जाता है यानि plus का क्या हो जाएगा minus और minus का क्या हो जाएगा plus और plus 4 x c square और minus 4 x c square क्या हो जाएगा बच्चे बोलो क्या हो जाएगा भाईया यह हो जाएगा खतम जैसे plus 1 minus 1 हो गया 0 वैसे यह हो गया क्या 0 अब यहां पे देखो minus का 12 x y और plus का 6 x y क्या होगा माइनस का 6XY यहां तक किसी को कोई तकलीफ? नदी कोई दिक्कत? नदी इसका मतलब हम इसको अब नीचे उतार लेंगे यहां पे हो जाएगा प्लस का 9Y स्क्वायर बोलो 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 कोई दिक्कत? नदी कोई दिक्कत? नदी Very nice यहां पे माइनस का 6X है और यहां पे देखो अब देखो यहां पे यहां पे XY है माइनस का 6XY और यहां पे केवल 2X ऐसा क्या इसमें मल्टिप्लाई कर दे कि यह माइनस का 6XY बन जाए? बहुत बढ़िया माइनस का 3Y Very good तो माइनस का 3 और प्लस का 2 कितना हो जाएगा? माईनस का 6 और x और y का मल्ट्िप्लाई क्या हो जाएगा? x y और फिर से माईनस का 3 और माईनस का 3 क्या हो जाएगा? प्लस का 9 और y का y square चल देख मेरे भाई इधर देख इधर? घटाएंगे निसान बदलेगा पलस निसान बदलेगा पलस माइनस पलस माइनस गुद गुद बंध coil Q चाहिए और आपको हमने यह भी सिखाया भाई कि आप ऐसे questions को चक कैसे करेंगे यानि आप अपने मास्टर बन सकते हैं इस क्वेशन के लिए कि नहीं कैसे इन दोनों जनों को गुड़ा कर लो और आना चाहिए क्या ये यानि की भागफल यानि की भागफल और भाज क्या कहते हैं इसको भाज़क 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 इसको कहते हैं भाज़क यानि जिससे भाग दिया जाता है डिवाइजर डिवाइजर डिविडेंट और इसको क्या कहते हैं रजेल्ट या क्वेशन तो बीच वाला होता है तो आप ये देखिए इसका जो रजेल्ट आया है इसको इससे आप क्या कर सकते हैं? Multiply कर लीजिए तो आपको ये बीच वाला आजाना? अगर आपका ऐसा आता है तो आप ये मान सकते हैं कि आपका answer बिल्कुल सही है क्या कोई दिक्कत? किसी को कोई दिक्कत? कितने लोग ऐसे हैं जिन्हों ने इस वाले question को अपना best try किया है वह ये remainder की आया है? remainder आया होगा ना? कुछ ना कुछ remainder आया है good, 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 good कुछ ना कुछ remainder आया होगा क्योंकि हमने इस question को दिया ही है ऐसा था और ये question आपको ताजो बोगा सुनके ये R.D. Sharma 10th class का question है जो कि यहाँ पे हमारे 6 और 5th class के बच्चे और 6th class के बच्चे ट्राई कर रहे हैं सुरू क्या गए पक्का चलो आजाओ सबसे पहले हमने क्या कहा था भई इसको देखो और इसको तो यहाँ पे 2x में किस से multiply करने की 14x क्यूब हो जाए 7x square 7x square 7x square चलो ठीक है तो 7 दूना 14 यहाँ पे हो जाएगा 14x cube और 7x7 यानि कि माइनस का माइनस का 7x square यहाँ तक कौन है मेरे साथ हभी तक अभी तक मेरे साथ कौन बना है बहुत अच्छे वेरी गुड यहाँ पे निसान बदलेगा यह माइनस हो जाएगा यह प्लस हो जाएगा और यह दोनों जाएगा कट बोलो हाया ना पक्का यहाँ बेरी गुड इसका मतलब यह हो गया my dear 7x square और यह हो गया माइनस का 5x square तो प्लस 7 minus 5 क्या हो जाएगा 2x square बेरी गुड बेरी गुड 2x square और इसको ऐसे ही उतार लो प्लस का 9x उसको ऐसे ही उतार लो माइनस का 1 यहां तक कौन मेरे साथ है वावा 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 वेरी नाइस इसका मतलब आप ने questions सही try किया है अब इधर देखो मेरे भाई देखो यहां पे 2x है यहां पे 2x square है किस से जाएगा पहाड़ा x only x only x तो x को इसमें पहाड़ा पढ़िएगा कितना हो जाएगा 2x square और x का minus 1 में minus x फिर से वही process घटने वाली घटने में घटाने में क्या होता है निसान बदल जाया करते हैं बोलो हाया ना यह दोनों जन तो खतम हो गए बोलो हाया ना यहां पे plus यहां पे plus 9x x कितना हो गया 10x बहुत अच्छे plus का 1 अब देख मेरे भाई देख यहां पे ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ टेक्निकली क्राइम हो रहा था चलो डिगत 2x minus 1 यहां पे 7x minus 1 बोल बच्छे क्या होगा कितनी बार पहाड़ा only five time only five time only five time plus का 5 तो 5 तू जा 10 और 5 वन जा 5 minus का 5 बोल बच्छे यहां पे minus यहां पे plus यह दोनों जन कट गए यहां पे plus 5 में से minus 1 करिएगा क्या होगा 4 यह 4 आपका remainder आ गया 4 आपका remainder तो मेरे ख्याल से यहां तक आपने addition आपने subtraction और आपने division पे अच्छी खासी कमान हासिल कर ली होगी बोलो हाया ना पक्का पक्का पीछे बच्चा नम किलियर पीछे लड़के एदम किलियर पक्का अगर आज के बाद ऐसे सवाल आपके सामने आएंगे तो चुटकी बजा के स्वाल कर लीजिए का पक्का बोलो पक्का चलो डिगए अब आजाओ हमने लास्ट में रखा है multiplication का funda multiplication का funda आओ इधर आओ यह multiplication का sign है इसको एक्स मत मानना इसको एक्स कताई मत समझना भया नहीं तो टेक्निकली क्राइम कर दोगे अब आपको क्या करना है इधर देखिए 2x square y plus 6y plus 2xz multiplied by x plus y plus z हो जाएगा पक्का बोलिए हो जाएगा ट्राइ कर चुके हैं कितने लोग ट्राइ कर चुके हैं ओहो बहुत अच्छे बेरी नाइस बेरी नाइस बेरी नाइस चलो डिक है आजाओ आजाओ फिर देख लेते हम लोग भी देख लेते भाईया कैसे होगा यह अब आया तुम्हारा असली टेस्ट मल्टीप्लीकेशन का चलो यहां से जुरू करो टू एक्स जेड गो है यह जाहां मैं गलती करूँगा हमको बताना ठीक है बहुत अच्छे जेड को सिक्स से मल्टीप्ला एजए तो प्लस का 6 x y z कोई दिखा बहुत अच्छे चलो मेरे साथ z को 2 x square y से multiply करेंगे क्या जएका 2 x square y z एक साथ बोला करो मज़ा आ जाया करें चलो फिर से अब याद रखना एक साथ वाले बंदों को एक साथ ही रखना है अगर वह ऐसे मिल रहे हैं तो चलो यहाँ पे y है यहाँ पे 2 x z यानि कि क्या जाएगा 2 x y z तो x y z का टर्मारा किसके साथ रखेंगे very good यहाँ पे आप रख दीजे 2 x y z बोलो हाया ना बहुत अच्छे बच्चे बहुत अच्छे चलो इतरा y और x y multiply होगा 6 x y square कहीं है क्या x y square बोलो हाया ना बच्चे बहुत अच्छे चलो आजाओ फिर से यहाँ पे 2 x square y और इसको multiply किससे कराना है y से तो यह आजाएगा 2 x square y square ऐसा कोई है क्या अलक्सियस्थान बनाओ क्या हो जाएगा 2 x square y square यहाँ तक मेरे साथ कौन है इसका मतलब आप सही कर रहे हो बेरी नाइस इदार आओ फिर से आओ यहाँ पे x है और यहाँ पे 2 x z यानि कि multiply करने के बाद आएगा 2 x square z कहीं दिख रहा है x square z कहीं दिख रहा है इसका मतलब अलक्सियस्थान बनाएं चलो यहाँ कहीं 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 यहाँ कहीं बना लेते हैं थोड़ा सा अलग-अलग इसलिए करते हैं कि लिखने में फिर मज़ा आ जाएगा क्या हो जाएगा 2 x square z 2 x square z प्लस का चलो very nice आजओ अब की बार x square y कहीं है क्या x square y कहीं है क्या नहीं है इसका मतलब क्या हो जाएगा 6 x square y यहाँ पे लिख दो प्लस का 6 x square y कोई दिक्कात कोई दिक्कात चलो फिर से आ जाओ यहाँ पे x cube y आ जाएगा क्या जाएगा x cube y यानि कि 2 x cube y कितना 2 x cube y वा भाई इतने लंबे इतने लंबे लंबा तो इसलिए होगा है क्योंकि हम लोगोंने बिल्कुल अलग अब इसके बाद कोई दिक्कत ही नहीं है अब क्या करना होता है जोड़ना होता है come on बच्छा पाड़ी इसको नीचे उतार लो प्लस का 2 x z square बोलो हाई या ना 6 2 प्लस का 8 x y z यहाँ पे प्लस है प्लस उतार लो 2 x square y square बोलो फिर इसको नीचे उतार लो प्लस का 2 x square z बोलो यहाँ पे प्लस का 6 x square y बोलो यहाँ पे बोलो 2 x cube y बोलो शिराम चंदजी की तना लंबा हो गया बाई देख रहे हैं लेकिन मज़ आया की नहीं बाइदे को जब तुम्हें fundamental पथे ना, जब तुम्हें बेसिक्स पथा, जब तुम्हें बिल्कुल क्या कहते हैं, बिल्कुल एक दम Lorwe पता होती किसी चीज की न, तो कोई धर नहीं लगता. इससे भी लांबा जा, पूरा board भर जा कोई दिक्कत? कोई दिक्कत होगी ही नहीं तो are you ready for this question पक्का ट्राइ करिएगा कर चुके हैं मेरे ख्याल से बहुत अच्छे यह answer किस किसका आ रहा था क्योंकि अगर यह आ रहा था तो इसका मतलब आपको multiplication में कोई भी बंदा हरा नहीं सकता कोई कितनी भी बड़ी multiplication का कोई भी कितना भी बड़ा multiplication का question दे दे आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है हाथ नीचे कर ले हाँ ठीक है चलिए अब आज़ेए question number seven come on इदार फुली concentrate फुली कंसंट्रेट फुली कंसंट्रेट फुली फुली सारे लोग का ध्यान इदार पक्का पक्का ओय लड़की इदर देख चाल इदर देख अब य का य से मेल्टिप्लाई करा ना या पे y square ऐगा य कोई क्यूंड आप तो यहां तुमी स्माट हो चुके हो चलो यहां से यहां क्या होजाए टू यक्स y square बोलो हाया ना चलो फिर से आजाओ यहां पे एक्स स्क्वाइर वाई बोलो हाई या ना कोई दिक्कत कोई दिक्कत वावा वावा बहुत अच्छे बहुत अच्छे अब एक्स वाली बारी है एक्स वाई स्क्वाइर आगा कहीं दिख रहा क्या कहां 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 एक्स स्क्वाइर वाई कहा है xy sorry sorry xy square यहां पर आपको दिखरा वही है यहां पर तो यहां पर आप इसको लाकर पटक दें क्या x y square बोलो हाई ना बहुत अच्य x square y कहीं दिखरा क्या बिलकुल है कहीं चेंचे नहीं यहां पर देखो यह प्लस का 2 x square y बोलो है ना चलो यह इस से multiply कराओगे क्या है गा एक स्क्यूब एक बाद जानते हो मैंने आपको एक फार्मूला बना के दे दिया नहीं भी स्वास हो रहा है अरे भाई जब x plus y का whole square करते हैं तो क्या मिलता एक स्क्वाइर प्लस 2 x y plus y square मिलता है और इसमें आप x plus y से multiply कर दें इसका मतलब आप जाने हाँ जाने अन जाने में आपने किसका फार्मूला बना दिया x plus y का whole cube अब देखिए answer क्या आएगा अब देखिए answer क्या आएगा चलो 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 पता लगा है यक्स क्यूब बोलो यक्स क्यूब प्लस का 3 3 x square y plus 3 x y square plus y cube यही निकल के आता है मेरे भाई जब आप फार्मूला जब आपसे आज के बात कोई भी फार्मूला पूछेगा कि x plus y का whole cube तो आप बोलेगे गा x cube plus x 3 x square y plus 3 x y square plus का y cube ऐसे ही फार्मूले बनते हैं ऐसा थोड़ी की जितने identity जो आले a plus b का whole square a minus b का whole square a plus b का whole cube a minus b का whole cube और तुम्हें याद होना चाहिए पहले दिन हमने तुम्हें क्या का था x plus y plus z का whole power फोर दिया था फोर दिया था यानि आप लोग तो power 4 तक काम कर चुके हैं तो ऐसे question तो आपके लिए बिलकुल क्या आपको ये question comfortable लगे क्या आज के बाद जोड घटा और गुणा भाग पे फिर से बात करनी पड़ेगी पक्का वेरी गुड इसका मतलब अब हम लोग तो ऐसा काम कर सकते हैं कि next chapter जो रखेंगे वो रखेंगे factorization यानि कि कैसे algebra में कैसे बीज गणित में हम लोग factor करते हैं गुड़न खंड कैसे करते हैं तो चले लेडिक है next lecture में मिलेंगे कुछ नए concept के साथ अब तक के लिए टाड़ा भाई भाई जैन